ठीक है, दोनों ही किडनी में फिल्टर होती है मोहित जी, दोनों ही किडनी में फिल्टर होती है, लेफ्ट और राइट दोनों से ही। लेकिन सामान्यतः क्या होता है ना, हमारे शरीर में एक ही किडनी काम करती है। दूसरा किडनी कब काम करता है, ध्यान से समझेंगे आप लोग। जो नॉर्मली जो होता है ना, हमारे शरीर के अंदर एक ही किडनी काम करता है। दूसरा किडनी कब काम करेगा, जब आप ज्यादा हैवी वर्क करते हो, जब ज्यादा आप कोई भारी काम कर रहे हो, जब आप ज्यादा मेंटल वर्क कर रहे हो, जब आपने मतलब अल्कोहल का सेवन किया हुआ है, जब आपने शराब पिया हुआ हो, उस दौरान आपका क्या होता है, दोनों किडनी काम करना शुरू करता है। लेकिन इन सामान्य स्थिति में हमारा एक ही किडनी काम करता है। अब आप कहेंगे जब सर एक ही किडनी काम करता है, जब एक ही किडनी काम करता है तो फिर भगवान ने दो किडनी क्यों बनाया, है ना। समझिएगा मेरी बात को। आप कहेंगे सर जब दोनों, दोनों किडनी में से एक ही किडनी काम करता है तो फिर भगवान ने दो किडनी क्यों बनाया? तो याद रखिएगा, भगवान को पता था ये इंसान है, जब ये धरती पे जाएगा तो दारू जरूर पिएगा, है ना, मतलब कि शराब जरूर पिएगा, और शराब पिएगा तो किडनी होगा खराब, और जब किडनी होगा खराब तो जिंदा तो रखना है उसको। तो एक किडनी अगर खराब हो जाए तो दूसरे किडनी पर वो क्या कर सके, जिंदा रह सके। अब कई लोग होते हैं बड़े आदत से मजबूर होते हैं, एक किडनी खराब हो भी गया है फिर भी दुकान पर भैया एक अद्धा दे दो, एक किडनी खराब है आदमी का, फिर भी वो दुकान पर जाकर क्या भैया अद्धा दे दो, पौवा दे दो, ऐसे जाके अपना करते हैं सेवन, मतलब कि आदत से मजबूर होता है। भगवान ने कह दिया भैया उम्र हो गई अब रुक जाओ, लेकिन वो कहेंगे नहीं हमें नहीं रुकना है। तो उनका क्या होता है, उनका फिर आपका दोनों ही किडनी खराब। अब कहेंगे सर दोनों किडनी अगर खराब हो जाए तो क्या कोई आदमी जिंदा रह सकता है? भैया बिल्कुल रह सकता है। अगर दोनों किडनी खराब हो जाए तो बंदा जरूर जीवित रह सकता है, लेकिन उसके लिए क्या कराना पड़ेगा? अरे किडनी का काम क्या है? ब्लड को फिल्टर करना, रक्त को शुद्ध करना। तो भैया उसका रक्त शुद्ध करवा दो ना, उसका ब्लड शुद्ध करवा दो तो वो जिंदा रह जाएगा। अब कहेंगे सर कि उसका ब्लड कैसे शुद्ध कराएंगे, उसके रक्त को कैसे शुद्ध कराएंगे? तो याद रखिएगा उसको ले जाएंगे कहां पर, हॉस्पिटल में। और हॉस्पिटल में उसे कहां पर बिठाएंगे, इस स्ट्रेचर पर क्या करेंगे, बिठाएंगे नहीं बल्कि इस स्ट्रेचर पर क्या करेंगे, उसे लिटा देंगे, है ना। यहां पर ऐसे स्ट्रेचर पर उस आदमी को क्या करेंगे, ऐसे लिटा देंगे, है ना, इस स्ट्रेचर पर ऐसे लिटा दिया, ठीक है, ये उल्टा हो गया ऐसे, यहां पर इसे क्या करेंगे, स्ट्रेचर पर ऐसे लिटाएंगे। और स्ट्रेचर पर लिटाने के बाद दोस्तों याद रखिएगा, इस स्ट्रेचर पर जैसे लिटाएंगे, अब क्या करेंगे कि ऐसा नहीं है कि इसके शरीर से पहले सिरिंज के द्वारा सारा ब्लड हम पहले निकाल लें और ब्लड को निकाल, इसको लिटा दिया है और इसका सारा ब्लड हमने शरीर से निकाल के उसको फिर हम पहले प्योर कर रहे हैं, उसे शुद्ध कर रहे हैं, उसके बाद फिर उसके शरीर में दूसरे तरफ से डाल रहे हैं। नहीं, कभी ऐसा नहीं होगा। सोचो किसी पर्सन का सारा ब्लड निकाल के उसे लिटा दिया तो बचेगा कहां, नहीं बचेगा ना। इसलिए क्या करते हैं, इसका एक तरफ से क्या करते हैं, एक तरफ से ऐसे ब्लड निकालेंगे और इस ब्लड को क्या करेंगे, प्योर करेंगे। एक तरफ से ब्लड आपका क्या होगा, ब्लड एक तरफ से आपका निकलते निकलता रहेगा, कैसा blood, impure blood. Impure blood एक तरफ से आपका निकलेगा, उसे एक दोस्तों विलयन से एक सॉल्यूशन होता है जिससे कि इस ब्लड को पास करते हैं, और ये सॉल्यूशन क्या करता है, उस ब्लड को फिल्टर कर देता है। और इसी प्रक्रिया को दोस्तों क्या कहते हैं हम लोग, डायलिसिस। क्या बोलते हैं इस प्रक्रिया को, डायलिसिस कहते हैं। और यहां से दोस्तों फिर दूसरे रास्ते से क्या करेंगे, उसके शरीर में प्योर ब्लड यानी कि शुद्ध रक्त हम लोग क्या करेंगे, उसके शरीर के अंदर डाल देंगे। इस तरह से क्या होता है, इस तरह से हम किसी भी मतलब जिसका दोनों किडनी खराब हो चुका है, जिसका दोनों किडनी फेल हो चुका है, तो एक तो डायलिसिस करा सकते हैं।
अब देखिए ये जो डायलिसिस है इसका नॉर्मली जो कहेंगे सर खर्च कितना आता है इस डायलिसिस में, तो देखिए ये आपका हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल क्या करता है, वैरी करता है। और आपके मन में यह भी सवाल उठेगा कि सर ये डायलिसिस कितने दिनों में कराना पड़ता है, क्या ये हर दस दिन में कराना है, हर पंद्रह दिन में कराना है, कितने दिनों में कराना पड़ता है? तो याद रखिएगा जब डायलिसिस की बात करते हैं इसका खर्चा आपका हॉस्पिटल, तो आप नॉर्मल सरकारी अस्पताल में जाएंगे तो आपका चार पांच हजार में भी हो जाता है, फ्री में भी हो जाता है कई सरकारी अस्पताल में। और दोस्तों आपके प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएंगे तो वहां पर पच्चीस से तीस हजार का भी खर्चा आता है एक डायलिसिस का, कहीं पर पचास हजार का भी खर्चा आता है एक डायलिसिस का। लेकिन याद रखिएगा ये डायलिसिस जो है ये परमानेंट इलाज नहीं है इसका, ये डायलिसिस जो है ये परमानेंट इलाज नहीं है इसका। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, अगर आपको परमानेंट इलाज चाहिए तो उसके लिए आपको किडनी ट्रांसप्लांट कराना पड़ेगा, यानी कि आपको जो किसी व्यक्ति का <coughs> सॉरी किसी व्यक्ति का किडनी लेकर क्या करना पड़ेगा, आपको लगवाना पड़ेगा, उसे हम कहते हैं किडनी ट्रांसप्लांट। किडनी ट्रांसप्लांट इसका क्या होता है, परमानेंट इलाज होता है। आप कहेंगे सर ये जो किडनी ट्रांसप्लांट मतलब जो आपका ये जो प्रोसेस है डायलिसिस, ये कितने दिनों में कराना होता है? ये देखिए आप किस प्रकार के फूड को कंज्यूम कर रहे हो, आप किस प्रकार के भोजन को कर रहे हैं, उस पर निर्भर करता है। अब मान के चलिए आप बहुत ज्यादा प्रोटीन वाला भोजन कर रहे हैं, आप पूरा शराब पी रहे हैं, मतलब कि दाल, मतलब जो जिसमें ज्यादा प्रोटीन है वैसे खाने को आप कर रहे हैं, खाने पर कोई पाबंदी नहीं कर रहे हैं, यानी कि आप मतलब मसाला तेल पूरा आराम से मटन चिकन पूरा फिश ये सब पूरा खा रहे हैं, पनीर वगैरह पूरा दबा के, तो उस कंडीशन में भैया हो सकता है आपको पांच दिन में ही क्या कराना पड़े, जाकर डायलिसिस कराना पड़ेगी, क्योंकि भोजन पर नियंत्रण। चलिए पर अगर आप कंट्रोल रखते हैं तो ठीक है। अच्छा किडनी की जगह आरओ लगा, चलिए डायलिसिस का प्रोसेस यही होता है कि एक तरफ से हम ब्लड निकालते हैं, उसे एक सॉल्यूशन से पास करते हैं और इस सॉल्यूशन के द्वारा ब्लड क्या होता है, फिल्टर हो जाता है और वो ब्लड फिर प्योर ब्लड जो है उस व्यक्ति के बॉडी में हम लोग क्या करते हैं, इंजेक्ट कर देते हैं। यह प्रोसेस होता है डायलिसिस का। अब हम लोग दोस्तों कुछ रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे किडनी से रिलेटेड, सभी लोग ध्यान से समझिएगा। डायलिसिस की प्रक्रिया आपको समझ में आ गई ना। अल्कोहल में क्या होता है, उसमें एसिड होता है सोनम जी, है ना। उसमें याद रखिएगा जो अल्कोहल दो तरह का शराब होता है, शराब की बात की जा रही है तो याद रखिएगा दो तरह का शराब होता है। एक होता है देसी, है ना, देसी शराब। देसी शराब जो होता है ना, इसमें होता है दोस्तों मिथाइल अल्कोहल होता है। क्या होता है, मिथाइल अल्कोहल होता है, मिथाइल अल्कोहल जिसे जहरीली शराब भी कहते हैं। इसमें होता है सी एच थ्री ओ एच, या इसे दोस्तों हम लोग मीथानॉल भी कह देते हैं। और जो अंग्रेजी शराब होता है ना, जो मतलब आपका नॉर्मल जो अल्कोहल होता है, जो शराब होता है, जो नॉर्मल आपका शराब होता है, वो याद रखिएगा वो क्या होता है, C two H five O H होता है। यानी कि इसमें क्या होता है, इथाइल अल्कोहल होता है, या फिर जिसे हम क्या कहते हैं, इथेनॉल कहते हैं, इथेनॉल होता है। और ये शराब पता है हमारे दिमाग में, हमारे ब्रेन में किस चीज को प्रभावित करता है, तो हमारे ब्रेन का एक हिस्सा होता है जो हमारा पश्च पीछे वाला मस्तिष्क होता है ना, जो पिछला मस्तिष्क होता है, उसमें एक हिस्सा होता है सैराबेलम होता है। कौन सा हिस्सा होता है? सैराबेलम। वो जाकर सैराबेलम को क्या कर देता है? प्रभावित कर देता है। और वो सैराबेलम जो होता है ना दोस्तों, हमारे बॉडी का कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन करता है सैराबेलम। तो इसलिए जब भी आपका ये मतलब शराब जैसे आप पीते हैं तो मतलब लुढ़कना, देखते हैं कहीं कोई नाली के किनारे पड़ा होता है, कहीं आराम से कहीं रोड पर पड़ा हुआ है, क्योंकि उसका मतलब बॉडी का वो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन कर ही नहीं पाता है, है ना। तो इसलिए वो इधर उधर लुढ़कता रहेगा जब कोई ज्यादा शराब पी लेता है। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों इसके आगे। अब पॉइंट्स को आप लोग लिखेंगे कि हमारे शरीर में, सारे पॉइंट आप लोग लिखते चलेंगे साथ में, हमारे शरीर में सामान्यतः सामान्यतः एक ही किडनी काम करती है, एक ही किडनी कार्य करती है, एक ही किडनी कार्य करती है, है ना। जब किसी का दोनों किडनी खराब हो जाता है, जब किसी पर्सन का, जब किसी व्यक्ति का दोनों किडनी खराब हो जाता है, दोनों किडनी खराब हो जाता है, दोनों किडनी खराब हो जाता है, खराब हो जाता है, तो उसका डायलिसिस कराते हैं। तो उसका क्या कराते हैं? उसका डायलिसिस कराना होता है, उसका डायलिसिस कराया जाता है। यानी आपसे कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि डायलिसिस का संबंध किससे है, तो याद रखिएगा किडनी से है। तीसरा पॉइंट याद रखिएगा कि नेफ्रॉन सेल, नेफ्रॉन सेल या नेफ्रॉन कोशिका किससे मिलकर बनती है? ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल से मिलकर बनती है। ग्लोमेरुलस और किससे मिलकर बनती है? बोमन कैप्सूल से मिलकर बनती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपसे पूछा जाता है कि बोमन कैप्सूल हमारे शरीर में कहां पर पाया जाता है, ग्लोमेरुलस हमारे शरीर में कहां पर पाया जाता है। तो याद रखिएगा ये किडनी में, और किडनी में भी दोस्तों कहां पर मिलता है? किडनी में भी मिलता है कहां पर? तो याद रखिएगा नेफ्रॉन कोशिकाओं में, नेफ्रॉन कोशिकाओं में। इन पॉइंट्स को आप लोग लिखेंगे साथ साथ, सभी बच्चे इन पॉइंट्स को नोट डाउन करते चलेंगे, नोट डाउन करते चलेंगे सभी बच्चे। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं हम लोग। इन पॉइंट को सभी बच्चे लिखते चलेंगे। हमारे शरीर में सामान्यतः एक ही किडनी कार्य करती है। जब किसी पर्सन का दोनों किडनी खराब हो जाता है तो उसका डायलिसिस कराया जाता है। नेफ्रॉन सेल ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल से मिलकर बनता है। ग्लोमेरुलस का कार्य क्या है दोस्तों? तो याद रखिएगा ग्लोमेरुलस का कार्य, ग्लोमेरुलस का कार्य ब्लड को फिल्टर करना है। ग्लोमेरुलस का कार्य ब्लड को क्या करना है? फिल्टर करना है, ब्लड को फिल्टर करना है। अगला पॉइंट दोस्तों याद रखेंगे, अगला पॉइंट याद रखिएगा कि जो किडनी है, किडनी का एक किडनी का भार बहुत इंपॉर्टेंट है। एक किडनी का भार कितना होता है? 125 से 170 ग्राम होता है। एक किडनी का भार 125 से 170 ग्राम होता है। यानी कि दोनों किडनी को मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? दोनों का आप मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? 250 से 350 ग्राम के बीच हो जाएगा, है ना। इसके बाद याद रखिएगा किडनी के ऊपर कौन सा मेम्ब्रेन होता है दोस्तों? किडनी के ऊपर कौन सी झिल्ली होती है? किडनी के ऊपर पेरिटोनियम झिल्ली होती है, पेरिटोनियम मेम्ब्रेन होता है। इस चीज को भी आप याद रखेंगे। अब हम लोग चलते हैं इसके आगे। यहां तक सभी बच्चे लिख लेंगे, यहां तक सभी बच्चे लिख लेंगे।